सात संगत जी, बड़े सत्कार से कहिए, धन निरंकार जी। सतगुरु माता सुदीक्षा जी में फरमाते हैं, परमात्मा ही स्थिर है। जान लो इस अविनाशी पार ब्रह्म को, वक्त बीत जाने पर भी जानना संभव नहीं होगा। समय मुट्ठी में भरी रेत की तरह पल पल फिसल रहा है। माता जी का ये फरमान समस्त मानव जाति के लिए है। प्रत्येक व्यक्ति परिपूर्ण पैदा हुआ है और प्रत्येक पर परमात्मा के हस्ताक्षर हैं। प्रत्येक परमात्मा की अनूठी कृति है, तो परमात्मा के अनूठे भाव भी हमारे अंदर आना चाहिए। यथा नम्रता से बात करना, हर एक का आदर करना, शुक्राना करना, ज़रूरत हो तो माफ़ी भी मांगना, ये सभी गुण जिसके पास है वह उस ईश्वर से निकटता प्राप्त कर लेता है। संपूर्ण हरदेव वाणी में सुंदर शब्द आया है, सतगुर देह का नाम नहीं है, सतगुर होता ज्ञान है। सतगुर को एक देह समझना भूल है अज्ञान है। वचन गुरु का गुरु है होता, गुरु वचन का पालन हो। गुरु की शिक्षा ही गुरु है, गुरु की शिक्षा धारण हो। गुरु हरि ए एक है इनमें, भेद न किंचित भाई है। कहे हरदेव युग युग से ही अटल यही सच्चाई है। सात संगत जी, हर पल सतगुरु की उपस्थिति महसूस करें। इनकी कृपा को याद करते करते आंसू आ जाएं, बस इतना ही काफ़ी है। चरण छूने की दौड़ नहीं, बस एहसास में बैठे रहें बिना कोई आकांक्षा के, तो ये मौन प्रार्थना तुरंत पहुंचती है गुरु के पास। मुक्त होती हैं शब्दों के बोझ से, कुछ मांगना नहीं पड़ता, सब कुछ मिल जाता है। जैसे फूल से सुगंध और धूप से गर्मी रोशनी मिलती है, वैसे ही हम गुरु के आशीर्वादों के पात्र बन जाते हैं। बस हृदय प्रार्थना से भरा हो, श्रद्धा से भरपूर हो। प्रकृति को हमने माँ के रूप में स्वीकार किया है। माँ बच्चों से बदला नहीं लेती। हाँ, गलतियाँ सुधारने के लिए कभी-कभी कुछ कठोरता अवश्य दिखाती है। प्यार से कहिए धन निरंकार जी।